हे कान्हा, सारी रौनक देख ली जमाने की, मगर जो सुकून तेरे चरणों में है वो कहीं भी नहीं। हरे कृष्णा, राधे राधे। वृंदावन में एक भक्त जी थे, ठाकुर जी को बहुत प्रेम करते थे। भाव विभोर होकर नित्य प्रतिदिन उनका श्रृंगार करते थे। आनंद में होकर कभी रोते कभी नाचते। एक दिन श्रृंगार करते हुए जैसे ही वे ठाकुर जी को मुकुट लगाने लगे, तभी ठाकुर जी ने मुकुट गिरा दिया। एक बार लगाया, दो बार लगाया, जाने कितनी बार लगाया, पर कान्हा तो आज लीला करने में लगे थे। जब बहुत देर हो गई तब भक्त जी को गुस्सा आ गया। वे ठाकुर जी से कहने लगे, तो को तेरे बाबा की कसम मुकुट लगाई ले। पर ठाकुर जी तो ठाकुर जी हैं, वो किसी की कसम माने ही नहीं। जब नहीं लगाया तब भगत जी बोले, तो को तेरी मैया की कसम। ठाकुर जी नहीं माने। अब भक्त जी को तो और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया। उन्होंने सबकी कसम दे दी, तो हे मेरी कसम, तोरी गैयों की कसम, तोरे सखा की कसम, तोरी गोपियों की कसम, तोरे ग्वालों की कसम, सबकी कसम दे दी। पर ठाकुर जी तो टस से मस ना हुए। अब भक्त जी बहुत परेशान हो गए और दुखी भी हुए। फिर खींच गए और गुस्से में बोले, ए गोपियों के रसिया, ए छलिया, गोपियन के दीवाने, तो को तोरी राधा की कसम, अब तो मुकुट लगा ले। बस फिर क्या था, ठाकुर जी ने झट से मुकुट धारण कर लिया। अब भक्त जी चिढ़ गए, बोले, अपनी कसम दी, गोप गोपियों की कसम दी, माँ बाबा की कसम दी, ग्वालों की दी, किसी की नहीं सुनी, लेकिन राधा की दी तो मान गए। अगले दिन फिर जब भक्त जी श्रृंगार करने लगे तो इस बार ठाकुर जी ने बांसुरी गिरा दी। भक्त जी हल्के से मुस्कुराए और बोले, इस बार तो को अपनी नहीं, मेरी राधा रानी की कसम। तो ठाकुर जी ने झट से बांसुरी लगा ली। अब तो भक्त जी आनंद में आकर झरझर रोने लगे। भक्त जी कहने लगे, मैं समझ गया मेरे ठाकुर, तो को राधा भाव समान निश्चल निर्मल प्रेम पसंद है, समर्पण पसंद है, इसीलिए राधा से प्रेम करत है। अपने भाव को राधा भाव समान निर्मल बना के रखेंगे, अपने प्रेम से पूर्ण समर्पण रखेंगे तो सरलता से प्रभु आपके हो जाएंगे। प्रेम से कहिए जय जय श्री राधे।